तो दोस्तों स्टॉक मारकेट में जब आप पहली बार ट्रेडिंग शुरू करने की सोचते हैं तो आपको अलग लग लोग चाहे वो अडवाइजरी कंपनीज हो या हो स्टॉक ब्रोकर फोन करके बताएंगे के सर आप इंतजार मत कीजी अपने अकाउंट में ट्रेडिंग करने के लिए हम आपको बताएंगे कहां पैसा लगाना है रोज आपको टिप्स प्रोइड करेंगे स्टॉप लोज के साथ और आप खुद से ट्रेडिंग कर सकते हैं अब ये तरीका ज़रूरी नहीं है हमेशा आपके लिए प्रोफिटेबल हो तुकि वो हरे एक क्लाइट को यही बात बोलते हैं दूसरा option है कि आप खुद से समझ सकते हैं, कुद से पढ़ाई कर सकते हैं, कुद से सीख सकते हैं ट्रेडिंग अब दूसरे की बात विश्वास डिरेकली करने से और खुद में पढ़ाई करने के लवा क्या ऐसा कोई option है जिससे आप इस तरीके से वो काम करता है और क्या वो आपके लिए सही है या नहीं तो आईए शुरू करते हैं तो दोस्तो इस solution का नाम है stock basket अब इसको बनाया किसने है सेमको नाम के लिसकाउम ब्रोकर ने पहले सेमको के बारे में जान लेते हैं सेमको 1993 में समृधी stock broker की रूप में market में आया था 2015 में ये rebrand होके discount broker की दुनिया में कदम रखा है इनोंने और सेमको के नाम से आये हैं इनके CEO है मिस्टर जिमीत मोधी जिनोंने ITL इंडियन ट्रेडिंग लीग को भी एक तरीके से market में लाया था ये discount broker है जो के आपको 20 रुपया लेवल पे ब्रोकरे चार्ज करता है 0.2, 0.02 इंट्राडे में जो भी काप हो अब ये तो होई बात सेमको की stock basket क्या है stock basket एक unique concept है जिसमें आपको एक basket actual basket मिलता है stocks की collection का mix का depending on the risk appetite कितना पैसा लगाना है कितनी आपकी return के expectations है इस तरह के इनोंने कुछ specific level पे baskets बनाए हैं आगे चलके बताएंगे कि किस तरह के हैं वो अभी के लिए आप ये समझ के चलिए कि अगर आप stock market में directly पैसा लगाना चाहते हैं और आपको समझ ही नहीं है कि कौनसे stocks में पैसा लगाया जा सके जो ठीक ठाक level पे आपको return दे सकते हैं तो उस level पे stock basket आपको मदद करता है उन particular stocks में ठीक तरीके से पैसा लगाने के लिए अब ठीक तरीका क्या है देखिए कौन सारी confusion होती है कोई लोग कहते हैं कि ये stock में पैसा लगा दो definite level पे return मिलेगा इतना x percentage मिलेगा लेकिन बाद में पता लगता है वो company ही बंद हो गई जो 1200 रुपे का share था वो 1500 रुपे का रह गया है तो एक तरीके से आपको पता नहीं और मुश्किल भी है इस तरह से level पे पता करना और beginners के लिए और भी tough हो जाता है तो ये particular level का जो product है आपको बंद करता है wealth create करने में long term level पे ये ध्यार रखिएगा long term पतम minimum 5 साल का lock-in लेके चलिए intraday traders, swing traders इस तरह की product का use नहीं कर पाएंगे उनकी volatility, उनकी expectations भी different होती है लेकिन जो long term में wealth creation करना चाहते हैं अपने मेहनत से कमाई हुए पैसे का वो stock basket का इस्तिमाल कर सकते हैं अब ये काम कैसे करता है अब देखिए काम करना काफी असान है इसका अलग अलग baskets बनी हैं जिनको इनके research experts ने काफी level पे analysis करके बनाया है, ऐसे 25 parameters हैं जिसके base पे ये baskets को differentiate किया जाता है अब ये अलग अलग तरहां की requirements के base पे इन्होंने करीब 28 ऐसी stock baskets बनाई है for example अगर आपको long term level पे पैसा कवाना है तो India's biggest brand basket for investing in stocks to the biggest brands अगर आपको बड़ी-बड़ी brands में पैसा लगाना है जो के market में mature पड़ी है कंपनी में पैसा लगाने पे consistent return आता है ज्यादा नहीं बट आएगा definite level पे तो आप long term theme पे पैसा लगा सकते हैं leaders of tomorrow basket का नाम है इसमें जो कंपनी आज की तारिक में बहुत fastest growing है अपने sector में अपनी इंडस्ट्री में उस पे पैसा लगाया जाता है medical and wellness basket उस particular basket में आपको जो pharmaceutical जैसे company है current scenario की बात भी करें तो अच्छा का सा return दे पा रही है तो वहाँ पे पैसा लगाया जाता है तो ये हो गया long term थी अगर आपको अपने financial goals को meet करना है तो उसमें भी आपको लगलग यहाँ पे baskets मिलती हैं जैसे है international vacation basket अब नाम से थोड़ा लगता है पता कि अगर आपको बाहर कहीं गोमने जाना है कुछ सालों के बाद आपका plan है कि आपको regular level पे कुछ vacations लगा ली है तो उसमें आप पैसा लगा सकते हैं dream holidays को पूरा करने के लिए अपने 2040 में मालो retire होना है 20 साल बाद तो उस level पे retire होने के बाद आपको अच्छा खासा lump sum return चाहिए तो उसके लिए अलग से basket है उसमें जो stocks pick किये होंगे वो उस basis पे ही pick किये होंगे तीसरा basket for example is risk taking ability अगर आपकी है तो पांच साल में या पांच साल के करीब आपको अच्छे खासे risk के साथ क्या है return कितना चाहिए कितने पैसे के लिए hold करना है कितने समय के लिए hold करना है तो इन सब चीजों को मदे नजार रखते हो इसे 25 parameters हैं और उसके बाद इसी 28 baskets बनाई गई है आप 3000 रुपए से as low as 3000 रुपीस से शुरू करके इसमें अच्छा कासा पैसा कमा सकते हैं 15 रुपे तक का पैसा इसमें एक basket में लगा पाएंगे इसमें आप लबसम पैसा भी दे सकते हैं मतलब एक ही बार में पैसा दे दिया नहीं तो SIB systematic investment plan भी method जो है इसका choose कर सकते हैं तो इस तरह से stock basket काम करता है जहां पर depending on your expectations आप अपना पैसा लगा सकते हैं अब stock basket के थू stock market में पैसा लगाने के फायदे क्या है क्यों आपको लगाना चाहिए देखिए पहले तो आपकी समय बहुत बच्छता है आप beginner हैं अगर तो आपको सीखने में समझने में समय नहीं जाय करना आप सीखिए पैरली आप सीखिए भी लेकिन अगर आपको ठीठा return चाहिए अगर आपको जल्दी एंटर करना है सही stocks के साथ तो ये एक अच्छा product है return आपको अच्छे मिलते हैं as compared to fixed deposit, gold, bonds, ppf इन products के comparison में अगर आप stock basket में पैसा लगाते हैं तो return भी अच्छा आएगा risk भी कम है क्योंकि जो companies एक basket में choose की जाती हैं वो mature companies होती है relatively और हर एक stock particular basket में 6-10 stocks का आपको combination मिलता है safe secure है क्योंकि SEMCO के experts नहीं ये basket बिनाए हैं और SEMCO जैसे आपको बताया एक भरोसे मन ब्रोकर है और इसमें अगर आप long term investment की बात ही कर रहे हैं तो आपको compounding level पर returns मिलते हैं और ये proven methodology है अच्छे खासे return पाने के लिए अब इसके खर्चे क्या है पता लगना चाहिए आपको कि पांच साल से जल्दी exit मालने की कोशिश करते हैं तो आपको जो transaction charges हैं वो double देने पड़ेंगे तो तभी enter करें जब आप clear हैं अपने investment objectives और time horizon के साथ दूसरा खर्चा है annual subscription charges जो के ऐसे किसी ब्रक में लगेंगे तो subscription charges आपको quarterly यहां पर देना पड़ सकता है तो यह एक अलग खर्चा है हालनकि आपको बता दें कि अगर आप 5 साल में invested रहते हैं और कोई पैसा नहीं बनाते using stock basket तो आपकी जो भी subscription fees आपने दी है throughout 5 years उस सारी refund कर दी जाएगी यह एक अच्छा का सा claim है इस broker के द्वारा अब करना कैसे है इसमें invest सैमको में आपको debit account खोलना पड़ेगा link आपको description में मिल जाएगा download कीजिए stock basket app को अपने trading credentials को use कीजिए 28 stock baskets आपको दी गई है अगर आपको demo चाहिए इसका तो एक video उसके भी बना सकते है आप comments में बताएए we will create a video just on that topic और इन 28 baskets में से आपको single click करके order को execute कर देना है और आप अपने जो stock baskets पे जहां जहां पैसा लगाया है उसकी performance को monitor भी कर सकते हैं कि आज की तारिक में आप कितने return पे हैं लेकिए 5 साल का आपका horizon है holding period है तो उस हिसाब से ही आपको इंतिजार भी करना पड़ेगा किसके लिए stock basket नहीं है हर एक के लिए नहीं है किसके लिए नहीं है जिनको frequent trading करना है regular trading करना है short time trading करना है intra-day swing trading करना है उनके लिए basket नहीं है ये तो आपको discipline रखना पड़ेगा as an investor 5 years का आपका holding period है आपको अगर basket को customize करना है कि में को अपने हिसाब से basket बनानी है तो ये प्रवधान मौजूद नहीं है there is no such provision तो आपको उस level पे भी ये चीज यूज नहीं कर पाएंगे आप तो again आप याद रखिए इस चीज को कि अगर आप 5 साल में पैसा नहीं बनाते हैं तो ये पैसा subscription cost जो भी रहेगा वापिस कर देंगे that's again a strong claim stock basket में दोस्तों बस इतना ही review करने की कोशिश की है हमने बताएं अलग लग तरीके खर्चे बताएं किस तरह से यूज करना है किन लोगों को यूज करना है और किन को नहीं अब आपको देखना है कि आपके ये प्रड़क्ट अच्छा है या नहीं यू के चेक आउट आप डेमो लेके जरूर देखिए and then you can figure out whether you'd want हमारे करफ से अगर आपको डेमो चाहिए तो we can create a demo just for you और इसको एक वीडियो की रूट में ला सकते हैं इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शियर कीजिए दोस्तों के साथ और डिजिटल ब्लॉगर को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा तैंक यू सो मच, बाबाई